तो भैया आखिर शो के मेकर्स ने Chirag और Bidipita के साथ क्यों गलत किया? आखिर क्या वजह थी जो उन्हें बॉटम में रखा गया? क्या Bidipita और Chirag को वोटिंग बहुत कम मिला था या फिर इन दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, या फिर शो के मेकर्स ने जानबूझकर उन्हें बॉटम में रखा? जी हाँ, Chirag और Bidipita को बॉटम में रखने का सबसे बड़ा सच सामने आ चुका है। तो सब कुछ जानेंगे आगे के वीडियो में। बस आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ये बताना कि आखिर अब शो के फिनाले में Chirag और Bidipita पहुंचेंगे या नहीं। जी हाँ, तो कल के एपिसोड में शो के पूरे एक महीने बाद एलिमिनेशन का अनाउंस किया गया, जिसमें नवदीप शो से बाहर हो गए और बॉटम में Chirag और Bidipita को रखा गया, जबकि किसी को भी उम्मीद नहीं था कि Chirag और Bidipita को बॉटम में रखा जाएगा। जबकि हम सभी जानते हैं कि Chirag और Bidipita top three highest voting contestant में से एक हैं, तो वोटिंग के अकॉर्डिंग बॉटम में उन्हें नहीं रखा गया। जी हाँ, जब कल बॉटम कंटेस्टेंट का अनाउंस किया गया तब जजेस स्कोर को देखा गया, जिसमें जजेस स्कोर के अकॉर्डिंग Chirag कोतवाल, Bidipita चक्रवर्ती और नवदीप वडाली को सबसे कम जजेस स्कोर मिला था। अब इसका मतलब यह है कि Chirag और Bidipita का पिछला परफॉर्मेंस जजेस को ज़्यादा पसंद नहीं आया था, इसलिए एज ए जजेस स्कोर Chirag और Bidipita को बॉटम में रखा गया। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट करके अपनी राय जरूर शेयर करिएगा, और हाँ, आप तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक लिए जय हिंद।